अब इस पर्टिकुलरली क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है बहुत आसानी से जो है आप पा सकते थे, ज़्यादा दिक्कत नहीं थी, आसानी से जो है अगर आप सॉल्व करते तो इस क्वेश्चन के सोल्यूशन पे पहुंच सकते थे। इन्होंने जो है एक चीज़ अगर देखेंगे तो given below are the restriction profiles obtained upon digestion of 4.8 KB। इन्होंने बोला कि 4.8 केबी प्लाज्मिड है विद द 4 डिफरेंट एंजाइम्स, चार अलग-अलग एंजाइम्स है, उनके थ्रू आपने डाइजेस्ट किया। पहली बात ही इन्होंने मेंशन कर दिया प्लाज्मिड। प्लाज्मिड का मतलब है कि ये कहीं ना कहीं सर्कुलर डीएनए की बात कर रहे हैं, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए की, है ना। और उसमें अब साइट जो प्रेजेंट है, आपको पता है कि सर्कुलर डीएनए में एक साइट अगर प्रेजेंट होगा तो इसको कट करोगे तो लीनियर फ्रैगमेंट मिलेगा, साइज में कोई फर्क नहीं आएगा, उतना ही फ्रैगमेंट होगा, बस लीनियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगर आप ई वन से डाइजेस्ट कर रहे हैं तो आपको 4.8 केबी मिल रहा है, आपको ई टू से डाइजेस्ट कर रहे हैं तो 4 पॉइंट के बी, ई थ्री से भी कर रहे हैं तो 4.84 से भी कर रहे हैं तो 4, सभी में जो है वो 4.8 केबी ही मिल रहा है। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि हर एक साइट एक एक नंबर में ही प्रेजेंट है। एवरी साइट सभी का नंबर कितना है, 1 1, चाहे वो ई वन हो, चाहे वो ई टू हो, चाहे वो ई थ्री हो, चाहे वो ई फोर हो, सभी का जो नंबर है वो 1 है, क्योंकि तभी एक बार डाइजेस्ट करने के बाद एक एक फ्रैगमेंट मिल रहा है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब दो तरीका है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। पहला तरीका मैं बता रहा हूं कि क्वेश्चन से कैसे आंसर निकालते हैं। दूसरा तरीका आपको पता है, ऑप्शन से जो है क्वेश्चन को वेरीफाई कर दो, अपने आप सॉल्व हो जाएगा चीजें। कि जैसे E one E four have two recognition site each in plasmid, E one E four के दो रिकॉग्निशन साइट है, ये बिल्कुल गड़बड़ है, जैसा अभी मैंने बताया कि एक है क्योंकि पहले से ही पता चल रहा है। E two recognition sequence is located between E one and E three. E two जो है वो ई वन और ई थ्री के बीच में प्रेजेंट है, ठीक है। अब इसके बाद थर्ड और फोर्थ को जरा जस्टिफाई करेंगे कि कैसे ये चीज चल रहा है। कि अगर आप जो है ई थ्री से डाइजेस्ट करें तो सीक्वेंस जो आ रहा है वो साइट का वो E four E two E one आ रहा है, और जब ई टू डाइजेस्ट करें तो E one E three E four आ रहा है, ठीक है। इन दोनों ऑप्शंस को ट्राई कर लो। मैं दूसरा तरीका भी बता रहा हूं कि दोनों ऑप्शंस को ट्राई कर लो कि अगर मान लेते कि यहां पे ई थ्री है और ई थ्री से डाइजेस्ट करता तो ये ऐसे लीनियरली खुल जाता, और जब ऐसे लीनियरली खुलता इस केस में तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो साइट होता है यहां पे कौन सा होता, ई फोर होता, ठीक, फिर उसके बाद कौन सी साइट आ रही है, ई टू आ रही है, ठीक है, और फिर कौन सा आ रहा है, ई वन आ रहा है। ऐसे केस बन रहे हैं इसके हिसाब से। फोर्थ वाला ऑप्शन क्या कह रहा है कि अगर आप ई टू से डाइजेस्ट करो तो जो साइट आ रहा है वो E one, E three, E four आ रहा है, वो भी तो यही कॉम्बिनेशन कहने की कोशिश कर रहा है। अगर आप इसी इक्वेशन को देखोगे तो इसी में अगर ई टू से डाइजेस्ट करोगे तो जब उसको खोलोगे तो ई वन एक तरफ, फिर ई थ्री, फिर ई फोर आएगा, और यही तो है E one, E three, then E four. इन दोनों ऑप्शन एक ही बात कह रहे हैं, एक्चुअली एक ही ओरिएंटेशन को कह रहे हैं, और ये सही हो ही नहीं सकता क्योंकि दोनों ही फिर सही हो जाते हैं। अगर ये सही, ये भी सही, ये भी सही, कैसे हो सकता है, एक ही सही होने वाला है। तो इसी वजह से पहली बात तो ये दोनों ही सही नहीं होंगे, कॉमन सी बात है, लेकिन फिर भी हम जस्टिफाई करेंगे विथ लॉजिक। अब इसमें जरा समझिए, यहाँ पे ई वन और ई टू को जब डाइजेस्ट कर रहे हैं, ई वन और ई टू को जब डाइजेस्ट कर रहे हैं तो उनके बीच में जो है 500 बेस पेयर है, बाकी का बचा हुआ 4.3 है, ठीक। ई टू ई थ्री को जब डाइजेस्ट कर रहे हैं, ई टू और ई थ्री के बीच में, तो इसमें 400 जो है वो बेस पेयर है। अब जरा सा समझो, ई वन, ई वन और ई टू के बीच में ऑलरेडी 500 है, सो ई टू और ई थ्री के बीच में 400 सीक्वेंस कैसे हो सकता है अकॉर्डिंग टू दिस अरेंजमेंट? छोटा थोड़ी होगा, पांच जब भी होगा तो 500 से ज्यादा होना चाहिए था, 500 से कम मतलब ई थ्री तो ये बीच में आ जाता फिर। Are you getting my point कि जब भी होना चाहिए था तब ज्यादा होना चाहिए था, एंड इसी वजह से ये वाला कंडीशन फुलफिल हो ही नहीं, होगा ही नहीं है दोनों के दोनों। अब क्या केस बनता है, वो ये गलत था ही था, थर्ड और फोर्थ भी गलत हो गए, बचा सेकंड, यानी कि E two recognition site E one और ई थ्री के बीच में प्रेजेंट है। मतलब हम ई वन की जगह ई टू रखें और ई टू की जगह ई वन रखें, ये रखेंगे तो आपको ये चीज वेरीफाई हो जाएगी। देखिए ई टू और ई वन के बीच में 500 और ई टू और ई थ्री के बीच में 400, ठीक, बिल्कुल सही है। और ई थ्री और ई फोर के बीच में दो के बी है और बाकी का two point eight K B. E one और ई फोर के बीच में जो है वन पॉइंट नाइन के बी है। तो इस तरीके से जो है चीजें जस्टिफाई होती हुई नजर आ जाएंगी कि अच्छा किस तरीके से ये चीज चल रही है, नहीं तो बाकी जो है स्टेटमेंट बाकी जो थे वो गड़बड़ थे। तो ये तरीका था ऑप्शंस के थ्रू जाने का। अब दूसरा तरीका जो है वो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन वाला है, मतलब आप एक इनसे एक बार ई वन ई टू बिठा के रखते, फिर ई टू से ई थ्री बिठा के रखते, उसके बाद जो है ई, अ, वेरीफाई करते कि हाँ ई फोर किधर आ रहा है, किस तरीके से चल रहा है। तो यही सीक्वेंस बनेगा E one E two E three E four, ठीक है, आंसर सेकेंड आ जाएगा।
ऐसे क्वेश्चंस को परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन मतलब पॉसिबिलिटीज के साथ कि E1 के साथ E2 रख दिया यहां से, फिर E2 के बाद E3 इधर आएगा कि इधर आएगा, दोनों ऑप्शन फिर चेक करना पड़ेगा, रख के चेक करोगे, फिर वेरीफाई करोगे डाइजेशन से, फिर चेक करोगे कि इधर नहीं आएगा वो इधर आएगा। तो इस ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाता है। कर तो सकते हो, सॉल्यूशन भी आ जाएगा, लेकिन वो एक टाइम टेकिंग टेकिंग प्रोसेस है क्योंकि आपको हर पॉसिबिलिटीज को देखते हुए आगे बढ़ना है। इसीलिए बेहतर तरीका ये होता है ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का कि जो ऑप्शंस हैं उन्हीं चार ऑप्शंस को ट्राई कर लो ओरिएंटेशन पे रख रख के, अपने आप पता चल जाएगा कि कौन सा ओरिएंटेशन इस डाइजेशन को फुलफिल कर रहा है और कौन सा नहीं कर रहा है। ये एक बेटर अप्रोच होता है जो कि मैंने आपको यहाँ पे बताया। ठीक है, समझ में आ गई बात? चलो great. I am Virendra Singh, I teach C S.